तमिलनाडु की स्प्रिंटर धनलक्ष्मी ने 24वें federation cup national athletics championship में 100 मीटर में गोल्ड अपने नाम कर लिया और 200 मीटर में सिल्वर जीत लिया। धनलक्ष्मी ने 100 मीटर में भारत की टॉप स्प्रिंटर दुती चंद और 200 मीटर में हिमा दास को हराया। इतना ही नहीं, उन्होंने 200 मीटर इवेंट में पूर्व धावक पीटी ऊषा के 23 साल पहले बनाए गए रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया। बाईस साल की धनलक्ष्मी ने ग्यारह दशमलव तीन नौ सेकंड का समय निकाला। Federation silver medalist Dutee Chand ग्यारह दशमलव पाँच आठ सेकंड के साथ दूसरे स्थान पर रहीं। हिमा इस इवेंट में गलत स्टार्ट की वजह से डिस्क्वालीफाई हो गईं। सौ मीटर में नेशनल रिकॉर्ड ग्यारह दशमलव दो दो सेकंड का है, जो दुती चंद ने 2019 में उनसठवें नेशनल ओपन चैंपियनशिप में बनाया था। धनलक्ष्मी का रिकॉर्ड दूसरे नंबर पर है। तिरुचिरा तिरुचिरापल्ली के गुंदूर गांव की रहने वाली हैं धनलक्ष्मी। धनलक्ष्मी को बचपन में काफी गरीबी का सामना करना पड़ा। उनकी मां मजदूरी का काम करती थीं। धनलक्ष्मी की दो बहनें भी हैं। उन्हें उन्हें अपने गरीबी को दूर करने के लिए स्पोर्ट्स ही एक विकल्प दिखा। धनलक्ष्मी ने मंगलौर के अलावा कॉलेज से भी पढ़ाई की। उन्हें वहां जो भी स्टाइपेंड मिलता था वो उसे घर भेजती थी। लॉकडाउन ने धनलक्ष्मी की ट्रेनिंग को काफ़ी प्रभावित किया। इस दौरान उनकी एक बहन का किसी बीमारी की वजह से निधन हो गया। उनके कोच ने किसी तरह एक स्पॉन्सर ढूंढा, जिससे धनलक्ष्मी को फाइनेंशियली मदद मिली। इसकी बदौलत उन्होंने फेडरेशन कप में हिस्सा लिया। भारत भारत की टॉप टेन एथलीट्स में धनलक्ष्मी का नाम शुमार हो गया है। उन्हें उम्मीद है स्पोर्ट्स के जरिए उन्हें सरकारी नौकरी मिल सकती है, जिससे वे अपने परिवार की देखभाल कर सकेंगी।